This news sponsored by Chetan Clinic. विवाहित जीवन बिताएं खुशियों के संग, पाए नई शक्ति, जोश, जवानी व उमंग। चेतन क्लिनिक के संग, दरियागंज और बदरपुर, नई दिल्ली। अपॉइंटमेंट के लिए कॉल करें nine eight one zero zero eight nine one six eight.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Mobile News 24 और मैं हूं रूबी नेगी और वक्त हो चुका है Midday News का। और मिड डे की सबसे ताजा खबर राफेल मामले को लेकर आ रही है, जहां राफेल पर मचे बवाल के बीच कैग ने अपनी रिपोर्ट तैयार कर ली है, जिसको लेकर रक्षा मंत्रालय के ही एक अधिकारी ने बताया कि कैग ने रक्षा मंत्रालय से कुछ सवाल पूछे थे, जिसके आधार पर उसने फाइनल ड्राफ्ट तैयार कर लिया है। हालांकि कैग की तीन प्रतियों में ही राफेल एयरक्राफ्ट की कीमत बताई जाएगी। और मिड डे की अगली ताजा खबर केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर को लेकर आ रही है, जहां आम चुनाव से ठीक पहले सरकार द्वारा अयोध्या मामले में सुप्रीम कोर्ट जाने के फैसले को लेकर केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने बड़ा बयान देते हुए कहा कि संवैधानिक बेंच ने ही कहा था कि सरकार को निर्णय करना है कि जो बाकी की जमीन है उसका क्या किया जाए, इसीलिए सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से यथास्थिति के आदेश को बदलने का अनुरोध किया है। और मिड डे की अगली ताजा खबर महिला आरक्षण को लेकर आ रही है, जहां केरल में कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने एक महिला आरक्षण को लेकर बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि यदि दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव के बाद कांग्रेस की सरकार बनती है तो महिला आरक्षण विधेयक वीरता के आधार पर पारित किया जाएगा। और मिड डे की अगली ताजा खबर भाजपा अध्यक्ष अमित शाह को लेकर आ रही है, जहां भाजपा अध्यक्ष अमित शाह द्वारा ममता बनर्जी का नाम चिटफंड मामले में घसीटने पर टी एम सी के वरिष्ठ नेता चंद्रिमा भट्टाचार्य ने अमित शाह के खिलाफ मानहानि नोटिस जारी किया है। और मिड डे की अगली ताजा खबर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर आ रही है, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज गुजरात के सूरत और डांडी का दौरा करेंगे और यहां पर हवाई अड्डे पर टर्मिनल भवन के विस्तार परियोजना की आधारशिला रखेंगे। और मिड डे की अगली ताजा खबर कांग्रेस नेता शशि थरूर को लेकर आ रही है, जहां कांग्रेस नेता शशि थरूर ने सोशल मीडिया के जरिए प्रयागराज कुंभ में सी एम योगी आदित्यनाथ के गंगा में डुबकी लगाने को लेकर तंज कसते हुए कहा कि गंगा भी स्वच्छ रखनी है और पाप भी यहीं धोने हैं, इस संगम में सब नंगे हैं, जय गंगा मैया की। हालांकि थरूर के इस बयान को लेकर उनकी खिंचाई भी हो रही है। और मिड डे की अगली ताजा खबर मध्य प्रदेश से आ रही है, जहां मध्य प्रदेश की विधानसभा चुनाव के अपने घोषणा पत्र में गौशाला बनवाने के वादे की तरफ कदम बढ़ाते हुए कमलनाथ सरकार ने गायों को ध्यान में रखते हुए एक लाख गायों के लिए एक हजार गौशाला बनाने जा रही है। और मिड डे की अगली ताजा खबर उत्तर प्रदेश से आ रही है, जहां उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने गौवंश की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए प्रदेश के सभी शहरी और ग्रामीण निकायों को आदेश जारी कर बेसहारा पशुओं की गिनती करने और जरूरत के मुताबिक गौशाला बनवाने का निर्देश दिया है।
और मिड डे की अगली ताजा खबर यू पी ए टी एस से आ रही है, जहां कुंभ के दौरान चार सौ संदिग्धों को खंगालने में लगी खुफिया एजेंसियों रेडार पर आए आजमगढ़ के एक पान बेचने वाले की विदेश यात्राओं ने ए टी एस को चौकन्ना कर दिया है, जिसको लेकर मिली जानकारी के मुताबिक अब ए टी एस इमिग्रेशन डिपार्टमेंट से उसकी विदेश यात्राओं का ब्यौरा मांगा है। और मिड डे की अगली ताजा खबर बेरोजगारी को लेकर आ रही है, जहां देश में बेरोजगारी को लेकर नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से तैयार की गई सालाना रिपोर्ट दो हज़ार सत्रह अठारह को तैयार होने के दो महीने बाद भी सरकार की तरफ से जारी करने के विरोध में एन एस सी के दो स्वतंत्र सदस्यों पी सी मोहनन और जे वी मीनाक्षी ने इस्तीफा दे दिया है। और मिड डे की अगली ताज़ा खबर बाबा केंद्र सरकार से आ रही है, जहां केंद्र सरकार और उत्तर प्रदेश की योगी सरकार नोएडा और ग्रेटर नोएडा में देरी से बन रहे उन तीन लाख फ्लैट्स के निर्माण का काम जल्द से जल्द पूरा कराने की तैयारी कर रही है, जिनके लिए लोग पहले से ही अलग अलग बिल्डर्स के पास बुकिंग करवा चुके हैं। और मिड डे की अगली ताज़ा खबर भाजपा से आ रही है, जहां दो हज़ार चौदह लोकसभा चुनाव में निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर राजनीति में दक्षिण दिल्ली से लोकसभा चुनाव में किस्मत आजमाते बी जे पी नेता रूबी फोगट यादव दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव भी लड़ने की तैयारी कर रही है। आपको बता दें कि रूबी यादव दो हज़ार पंद्रह में मिसेस यूनिवर्स वेस्ट एशिया, दो हज़ार तेरह में मिसेस इंडिया क्वीन अवार्ड जीत चुकी है। और मिड डे की अगली ताजा खबर केंद्र सरकार से आ रही है, जहां मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक केंद्र की मोदी सरकार सार्वजनिक क्षेत्र की बीमा कंपनियों को खस्ता हालत से बाहर निकालने के लिए चार हजार करोड़ रुपए की पूंजी का निवेश करने की तैयारी कर रही है। और मिड डे की अगली ताजा खबर मध्य प्रदेश से आ रही है, जहां मध्य प्रदेश के किसानों को साहूकारों के चुंगल से बचाने के लिए प्रदेश की कमलनाथ सरकार साहूकारी अधिनियम में बदलाव के मसौदे को नए सिरे से तैयार करने जा रही है। और मिड डे की अगली ताजा खबर छत्तीसगढ़ से आ रही है, जहां छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह ने विधानसभा चुनावों में कांग्रेस के अड़सठ विधायकों की जीत पर तंज कसते हुए कहा कि संख्या में अधिक हो जाने से क्या सी आर ओ ने सिंह पर विजय पाई है, जिस पर पलटवार करते हुए प्रदेश के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा, अभी तो सिर्फ ट्रेलर है, सोचिए पूरी पिक्चर कैसी होगी। और मिड डे की अगली ताजा खबर आम आदमी पार्टी से आ रही है, जहां पंजाब के संगरूर से आम आदमी पार्टी के सांसद भगवंत मान आज पंजाब इकाई का प्रभार संभालेंगे, जबकि इससे पहले पिछले साल ही मान ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। और मिड डे की अगली ताजा खबर अन्ना हजारे को लेकर आ रही है, जहां लोकपाल के गठन को लेकर समाज सेवी अन्ना हजारे आज से एक बार फिर से अपने गांव महाराष्ट्र के रालेगांव सिद्धि में अनशन पर बैठने जा रहे हैं, जिसको लेकर खुद अन्ना ने कहा कि मेरा अनशन किसी व्यक्ति, पक्ष, पार्टी के खिलाफ में नहीं है, बल्कि समाज की भलाई के लिए है। और मिड डे की अगली ताजा खबर अमेरिका से आ रही है, जहां अमेरिका के इंटेलिजेंस चीफ डेन कोट्स ने भारत और अफगानिस्तान को लेकर जारी रिपोर्ट्स को यू एस संसद में पेश करते हुए दावा किया है कि पाकिस्तान समर्थित आतंकवादी समूह भारत और अफगानिस्तान दोनों जगह भविष्य में आतंकवादी हमले करना जारी रखेंगे।
और मिड डे की अगली ताज़ा खबर पाकिस्तान से आ रही है, जहां भारत के आंतरिक मामलों में दखल देने की नापाक हरकत को अंजाम देते हुए पाकिस्तान विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने कश्मीर के अलगाववादी नेता मीर वाइज उमर फारूक से फोन पर बातचीत कर कश्मीर मुद्दे के लिए इस्लामाबाद के प्रयासों के बारे में चर्चा की है। और मिड डे की अगली ताज़ा खबर केंद्र सरकार से आ रही है, जहां गरीबों के लिए हर महीने तय आमदनी पक्का करने के लिए सरकार बजट में यूनिवर्सल बेसिक इनकम स्कीम का ऐलान कर सकती है, जिसको लेकर सूत्रों की माने तो सरकार इस स्कीम के साथ कई शर्तें जोड़ सकती है। और मिड डे की अगली ताज़ा खबर दिल्ली से हमारे संवाददाता बता रहे हैं कि नाई समाज ने अपने समुदाय को ए बी सी डी श्रेणी में लाने की मांग सरकार से की है। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट।
डॉक्टर सत्येंद्र कुमार ठाकुर और ये सम्राट अशोक वंशज संघ, हम लोग एक पिछड़ा अति पिछड़ा दलित महादलित को मिला करके सामाजिक न्याय और सम्मान दिलाने के लिए काम करें। और अब जो है डॉक्टर महेश चंद्रवंशी साहब के साथ मिलकर के ये जो राष्ट्रीय अति पिछड़ा सर्व समाज कल्याण संघ बनाने की बात करें।
आज जो यहाँ पे राजेंद्र भवन में मीटिंग रखी गई, इसका मेन उद्देश्य क्या था?
हम्म जी, इनका मेन उद्देश्य है सम्राट अशोक वंश कि हम जितने भी पिछड़े अति पिछड़े हैं, दलित हैं, हम एक कुल के, हम एक भाई बहन, ठीक है।
हम्म हम्म
हमारे बीच में ऊंच नीच का जो दीवार बना हुआ है, घृणा का जो दीवार बना हुआ है, उस दीवार को तोड़ने के लिए, एक भाई भाई को जोड़ने के लिए, धर्म तोड़ता है, जाति जोड़ता है और कुल एक दूसरे को अपना बनाता है।
हम्म
तो हम इन समाज के कुल पुरुष को, उस जड़ को जाना चाहते हैं जहां पे ये न कहें कि हम हैं अपना है ये पराये हैं। इस देश के जितने भी बहुजन समाज के लोग हैं, जिसको मूल निवासी आप कहते हैं, वो कहीं ना कहीं एक कुल से हैं।
और ऐसी मीटिंगें अभी आप कितनी कर चुके हैं और आगे आप कितनी करने वाले हैं?
हम लोग दो हज़ार चौदह से इस पर काम कर रहे हैं। इसके महासचिव हैं, है ना, डॉक्टर एन के ठाकुर, नगेंद्र कुमार ठाकुर।
कितनी मीटिंग्स कर चुके हैं और आगे आप कितनी करने वाले हैं?
हम ये दो हज़ार चौदह से हम लोग चल रहे हैं। ये यहाँ पर राजेंद्र भवन में दूसरी बार मीटिंग, तीन तीन मीटिंग हम लोग दिल्ली यूनिवर्सिटी में कर चुके हैं। और हम लोगों का ये उद्देश्य है कि ये इस तरह का मीटिंग हर स्टेट, हर राज्य में हो।
इस मीटिंग का जो कर रहे हैं आप, इससे जनता में क्या प्रभाव पड़ेगा?
जनता में ये प्रभाव पड़ेगा, जो दबे हुए हैं उनको ये अपनी शक्ति का याद दिलाना और उनको अपने हक के लिए आगे आने के लिए हम लोगों का ये प्रयास है कि हर नहीं, पार्टी अभी तक नहीं, हम लोगों का पार्टी नहीं है, ये संस्था है।
क्या आपकी कोई पार्टी भी है?
और इसीलिए हम लोग इस संघ को अति पिछड़ा वर्ग एक संघ के निर्माण के लिए ये कदम।
संस्था कौन सी क्या नाम?
सम्राट अशोक वंशज संघ है, जिसके अंतर्गत ये मतलब मीटिंग चल रही है। वार्षिक अधिवेशन है आज का, और ये प्रत्येक वर्ष हम लोग कर्पूरी ठाकुर जयंती के ऊपर पर हम लोग ये करते हैं।
क्या संदेश देना चाहेंगे तमाम जनता को?
सम, तमाम श्रोता को हम यही संदेश देना चाहते हैं कि आपसी कला और ये भूल के अपनी हक के लिए एकत्र हो और एकजुट होकर अपने आगे बढ़ें और अपनी हक की लड़ाई लड़ें।
सर, बात करें जो मीटिंग्स रखी गई हैं, इससे अभी तक जनता में कितना फर्क पड़ा है?
देखिए, फर्क काफ़ी पड़ा है। अति पिछड़ा समाज जो है संगठित होने लगा है और हम सबका ही ये प्रयास एक ऐसा है कि आज हम सभी ने एक इस महासंघ के बैनर तले यह प्रयास किया है और सबके द्वारा विचार मंथन के बाद यह निष्कर्ष निकला है कि देखिए, जब देश आज़ाद हुआ था उस समय में ये घोषणा की गई थी कि यह देश जो है धर्मनिरपेक्ष होगा, यहाँ कोई जाति और धर्म की बात नहीं होगी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
धर्मनिरपेक्ष हमारा देश है, जिसकी वजह से आप भी देख रहे हैं कि इस देश के अंदर मुस्लिम को भी पूरा अधिकार है और सभी को पूरा संपूर्ण मिला हुआ है। इसलिए हमने यह एक विचार मंथन के बाद यह निर्णय लिया कि जो ओ बी सी वर्ग है, जो अति पिछड़ा समाज है, लगभग देश में पिचासी प्रतिशत वह वास करता है, उसके कल्याण के लिए, ताकि उसका विकास हो चुके, उसको उसका अधिकार मिल सके, वो शिक्षा के क्षेत्र में आगे आए, समाज के क्षेत्र में आगे आए और उसकी जो कठिनाइयां हैं उसको दूर करने के लिए एक गैर राजनीतिक संगठन बनाया गया है। आज उस संगठन का नाम राष्ट्रीय अति पिछड़ा सर्व समाज कल्याण संघ के नाम से नवीनीकरण किया गया है। उसका विधिवत रूप से पंजीकृत होगा, गैर राजनीतिक संगठन होगा। उस संगठन के माध्यम से जो भारत में अति पिछड़ा समाज के बच्चे हैं, जिनको अभी वो पूरी सुविधाएं नहीं मिल पा रही हैं, उनको हम विकास के लिए शिक्षा के क्षेत्र में उनको आगे बढ़ाने का काम करेंगे। फ्री उनको हम एजुकेशन का काम करेंगे, देंगे, ताकि उनकी और भी कोई ऐसी समस्याएं हैं जो इस अति पिछड़ा समाज के अंदर जाती आती हैं, वह भी एक अपना विकास कर सकें और वह भी एक जो है सभी सामान्य जाति के पैरेलल आगे खड़ा हो सके। इसी कल्पना के साथ में आज यह सब एक मीटिंग रखी गई है।
आप कह रहे हैं धर्मनिरपेक्ष, जाति निरपेक्ष, मतलब जाति नहीं होनी चाहिए।
हाँ हाँ
इन सब को करने के लिए आपके सामने बहुत बड़ी चुनौतियों का भी सामना करना पड़ेगा, तो उनसे कैसे निपटारा करेंगे आप?
हम्म। उसके लिए तो देखिए, समाज हमारे साथ जब जुटेगा तभी यह संभव है। धीरे धीरे हम सब अपना काम करेंगे, हमें कोई देश में राजनीति नहीं करनी है। हम लोग इस संगठन के माध्यम से जितना भी अति पिछड़ा समाज है, हम उनके केवल विकास की बात करेंगे, जिससे उनका भला हो सकेगा उसी की बातें हम करेंगे। हमें कोई इसमें राजनीति नहीं।
तो ये थी Midday News की कुछ ताज़ा खबरें और ऐसी ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही दिए गए नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए ताकि आप भी रह सकें ऐसे ही खबरों से अपडेट।